हेलो एवरीवन, Rashmi ka Rasoighar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं paneer ki sabji एकदम अलग स्टाइल में। आज हम बनाएंगे posta paneer ki sabji. बहुत सी जगह इसको khas khas paneer भी बोला जाता है। अक्सर ये सब्जी हम शादियों में खाते हैं, एकदम उसी स्टाइल से बनाएंगे आज हम। ये बनाने में भी बहुत आसान है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। आपकी family को बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। अब हम इसमें जो मसाला यूज़ करेंगे ग्रेवी के लिए वो बना लेते हैं पहले। तो मैंने यहाँ दो चम्मच तेल डाल दिया है, उसमें एक चम्मच जीरा और तीन बड़े प्याज ऐसे रफली कटे हुए। इनको मुझे अच्छे से भूनना है, ये आप देख सकते हैं। अब हम डाल देंगे तीन चम्मच सिंगदाना। सिंगदाने से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है और ग्रेवी हमारी थोड़ी गाढ़ी भी हो जाती है। अब हम इसमें डाल देंगे एक मोटी इलायची, काली इलायची भी बोलते हैं इसको, एक चक्री फूल, इनको भी हमें भूनना है। अब हम इसमें डाल देंगे दो लौंग, दो छोटी इलायची हरी वाली, इसको भी हम फ्राई कर लेते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक दालचीनी का टुकड़ा, इससे खुशबू भी बहुत अच्छी आती है और टेक्सचर भी बहुत अच्छा आता है। अब यहाँ मैंने आधा चम्मच सौंफ ले ली है फ्लेवर के लिए। अब हम इसमें डाल देंगे दो तेज पत्ता, सूखा नारियल, यहाँ मैंने सूखा जो कोकोनट होता है, नारियल होता है, वो ले लिया है। आठ से नौ पीस लिए थे काट कर। चार साबुत लाल मिर्च डाल देंगे, आठ से नौ काली मिर्च। अब ये प्याज को हमें अच्छे से ब्राउन होने तक भूनना है। अब एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे, आठ से नौ लहसुन की कलियां। इस मसाले में ही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस है क्योंकि इससे ही बहुत अच्छी बनती है सब्जी। अब यहाँ मैंने पचास ग्राम poppy seeds, posta या फिर खसखस, इसको तीनों बोलते हैं, ये ले लिया है। इसको मैंने भिगोया नहीं है, ऐसे ही डाला है सूखा। अब इसको हमें बहुत देर तक भूनना है, करीबन पाँच से आठ मिनट तक हमें ये मसाले को फ्राई करना है। अब हम पाँच से सात काजू डाल देंगे इसमें।
इसका कलर ब्राउन होने लग जाएगा तब तक हमें इसको भूनना है। अब देखिए मैंने इसको ठंडा कर लिया है भून के और इसको मैं पीस लूँगी, पूरा पेस्ट बना लूँगी, एकदम बारीक पेस्ट बनाना है इसका हमें। ये देखिए मैंने इसका पूरा पेस्ट बना लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, ये posta बारीक होता है ना, इसलिए इसको पीसने में वक्त लगता है थोड़ा, तो इसको हमको पानी डाल डाल के बहुत पीसना है। तो एकदम ऐसे बारीक पेस्ट बन जाए तब तक पीसना है, नहीं तो सब्जी इसकी अच्छी नहीं लगती है। अब यहाँ मैंने चार टेबलस्पून ऑयल डाल दिया है। paneer में एक चम्मच हल्दी और आधा चम्मच मिर्ची पाउडर डाल के इसको हम फ्राई कर लेंगे। हल्का सा क्रिस्पीनेस आने तक बस इन paneer को फ्राई करना है। ये देखिए अब मैंने paneer फ्राई कर लिया है। अब मैं एक प्याज को बारीक काट के उसी तेल में डाल दूंगी और इसको भी हमें ब्राउन होने तक अच्छे से भूनना है। ये देखिए ये भी भून गया है। अब हम इसमें डाल देंगे दो टमाटर कटे हुए, रफली काट लिया है मैंने इन टमाटर को। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। इनको मिक्स कर लेते हैं। इस मसाले को हमें पकाना है अच्छे से। अब ये टमाटर के साथ ही गल जाएंगे। आप देख सकते हैं पकने लग गया है, आजू बाजू से ऑयल रिलीज होने लग जाएगा इसमें। ये देखिए अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने पेस्ट बनाया था ना मसालों का, वो पूरा पेस्ट हम इसमें डाल देंगे। अब इसको हमें अच्छे से मिक्स करना और बहुत देर तक पकाना है। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। ऑयल रिलीज होने लग जाए साइड से तब तक हमें इसको पकाना है, नहीं तो इसमें कच्चेपन का बहुत टेस्ट आता है, इसलिए बहुत देर तक पकाना पड़ता है। करीबन आठ से दस मिनट तक पकाना है इसको हमें। देखिए अभी पक चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे दो तिहाई कप पानी। इसकी कंसिस्टेंसी आप मैनेज कर सकते हैं, आपके यहाँ जैसा खाते हैं। अब हम इसको चार पाँच मिनट और पका लेते हैं। ये देखिए मैंने इसकी कंसिस्टेंसी मैनेज कर ली है। ये थोड़ी गाढ़ी रहती है, थिक रहती है। अब बस हमारी सब्जी लगभग बन के रेडी हो चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे हमारे paneer. इनको हमने पहले ही कुक कर लिया था, इसलिए इनको आखिरी में डाल रहे हैं। अगर आप बिना फ्राई करे डालते हैं तो थोड़ा सा जल्दी डाल दीजिए। देखिए हमारा paneer भी अच्छे से मिल गया है इसमें। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच गरम मसाला, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और थोड़ी सी कसूरी मेथी, कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इस सब्जी में। और अगर आपके यहाँ नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं इसको। ये देखिए हमारी एकदम स्वादिष्ट posta paneer ki sabji बनके रेडी हो चुकी है। लग रही है ना एकदम टेस्टी, ज़्यादा हैवी भी नहीं है ये खाने में और बहुत टेस्टी लगती है। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए एक बार और फीडबैक शेयर कीजिए, आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगी। और ऐसी टेस्टी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पेज को फॉलो करना ना भूलिए। Thank you, happy eating.